बारत और वेस्ट इंडीज की बीच खेले जाने वाले वंडे सीरीज का आखरी मैच कई उओग खिलाडियों की करियर के लिए काफी एहम होने वाला है इस सीरीज के बाद दौनों टीमों के बीच्टी टी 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 सीरीज खेले जानी है सीरीज में टीम के सीने खलाडी स्कुआट का हिश्चा होगे T20 सीरीज में विस्वो टक बल्लेवाज रिश्वा पंथ भी खेलते हैं नजर आएगे अभी तक टीम इंडिया में अपनी छाप नहीं छोड़ सके हैं लगाता टीम का हिस्सा भी नहीं बन पाते हैं ऐसे में संजू को आने वाले समय में टीम इंडिया का हिस्सा बनना है तो इस सीरीज के आखरी मैच में एक बड़ी पारी जरूर खेल ली होगी टीम में संजू सैंसन और रईशान की संद बत और विकिट कीपर बल्लेवाज शामिल है लेकिन अभी तक दोनों मैचों में संजू सैंसन को मौका मिला है पर वो इस मैचों में अपनी छाप छोड़ने में नाकाम अब रहे है दूसरे वंडे और पहले वंडे मिलाएं तो रंज जादा निकले नहीं है अलगी दूसरे वंडे में सैंसन ने 54 गयतों में क्या होने बनाई इस सीरीज से पहले उन्होंने आर्लेंड दोरे पर भी तूफानी खिल दिखाया था उन्होंने ओपनिंग करते हुए आर्लेंड में शांधा 77 रंणों की पारी खेली सैंसन को टीम इंडिया में काफी कम मौके मिले हैं ऐसे में सीरीज के आखरी मैच में संजू से फैंस को एक बड़ी पारी की उम्मीद जरूर होगी संजू सैंसन के सफर की बात करें तो भारते टीम के लिए साल 2015 में अपना डेबू किया था उन्होंने भारत के लिए 14 टी-20 और 3 वंडे मैची खेले हैं इस टीम वंडे में उन्होंने 37.33 के उसा 612 रमनाये हैं वेस्ट इंडीज का ये दोरा उनके करेर के लिए काफी एहम होने वाला है वे हाली में इंगलेट के खिलाफ टी-20 पहले मैच में टीम में शामिल किये गए थे लेकिन उन्हें शांदा फॉर्म में होने के बात भी रोही श्रमा ने टीम में शामिल नहीं किया था जिसके बाद उनके फैंस ने सोशल मीडिया पर टीम इंडिया और पीसी से की ताफी जादा आलोश ना किये थी आपको वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा साथे हमारे चैनल न्यूज नेशन स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आकट को प्रेस कीजिए जिससे हमारी नई वीडियो की नोटिफेक्शन आपको सबसे पहले मिलती रहें